Hi friends, welcome to my channel. आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मेथी मटर मलाई की रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़, और बेल आइकन भी प्रेस करें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेथी लेंगे और फ्रेश मेथी एकदम ताज़ी, और उसके हम पत्ते इस तरह से तोड़कर पहले रख लेंगे और इसको अच्छे से धोकर साफ कर लेंगे। इस तरह से पत्ते तोड़िए, डंठल नहीं यूज़ करना है। कच्ची मटर तो मटर को हम सबसे पहले थोड़ा सा हल्का सा एक चम्मच घी डालकर भून लेंगे। हल्का हल्का भूनेंगे, ज़्यादा नहीं। तो इस तरह से जब मटर हो जाए तो इसको हम निकाल लेंगे। अब हम मेथी के पत्ते हल्का सा पका लेंगे, भून लेंगे इसी कढ़ाई में। बारीक कट कर लेंगे इस तरह से हम, और इसको बिना तेल या बिना घी के हम इसको पका लेंगे। तो देख सकते हैं आप, इस तरह से जब आपका मेथी पक जाए तो उसे भी निकाल कर अलग रख लीजिए। कुछ लोग मेथी का बिना पकाए ही यूज़ करते हैं, बट मैं मेथी पकाकर यूज़ करती हूँ। तो इसी कढ़ाई में हम वापस घी डालेंगे। मेथी मटर मलाई बना रहे हैं तो इसलिए हमें घी का ही इस्तेमाल करना है। थोड़ा सा जीरा डालेंगे, जीरा थोड़ा सा चटक जाए तो इसमें हम खड़े गरम मसाले डालेंगे। तेज़पत्ता, दालचीनी, फूल चक्र, तीन चार हरी इलायची, दो मोटी इलायची, लौंग, थोड़ा सा सौंफ। मसालों को हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे इस तरह से। फिर ऐड करेंगे इसमें हम लहसुन अदरक का पेस्ट, दो तीन हरी मिर्ची कट करके, और भून लेंगे हल्का सा। अब हम इसमें ऐड करेंगे काजू का पेस्ट जो हमने पहले से बनाकर रखा हुआ था। अब इन सभी को हम दो तीन मिनट के लिए भूनेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा पानी, और इसको अच्छे से भून लेंगे। दो तीन मिनट भूनने के बाद इन सभी को इसमें ऐड करेंगे हम फुल क्रीम, यानी आप मार्केट से भी ले सकते हैं या फिर दूध की मलाई निकालकर उसको अच्छे से बीट करके इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर ताकि इसका कलर अच्छा रहे। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा पानी, और इसको भून लेंगे। एक आधे मिनट भूनने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम भुना हुआ मटर, और इसको अच्छे से चलाकर मीडियम फ्लेम पे इसको भूनेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से घी दिखाई देने ना लगे। इस तरह से देखिए साइड से घी दिखाई दे रहा है, तो ये अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी।
और इसको पका लेंगे। थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे हम ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब हम डालेंगे इसमें मेथी के पत्ते और अच्छे से पका लेंगे चलाते हुए। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और ढककर इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। 10 मिनट तक इसको पकाएँगे हम। 10 मिनट बाद देखेंगे हमारी मेथी मटर मलाई बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड करते हैं और इसे गर्मा-गर्म सर्व करते हैं। गैस बंद करने से पहले हम इसमें थोड़ा सा बटर का इस्तेमाल करेंगे ताकि इससे और क्रीमी टेक्सचर हो और बढ़िया से खुशबू आए। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए, हमारा मेथी मटर मलाई बनकर तैयार हो चुका है। आप भी ट्राई कीजिए, ज़रूर ट्राई कीजिए और बनाइए मेथी मटर मलाई। पसंद आ जाए तो हमारी रेसिपी को एक लाइक दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।